हेलो एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने सिक्स पॉइंट तक देखा था ऑब्जेक्टिव्स ऑफ public debt. इस वीडियो में हम सेवेंथ पॉइंट से देखेंगे कि और क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं public debt के। ओके, अगर आप इसके पहले वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी पिछले वीडियो का, जिसमें सिक्स्थ पॉइंट तक मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है और public debt का भी कॉन्सेप्ट मैंने एक्सप्लेन किया है उसमें, सो आप जाके चेक कर सकते हैं।
सेवेंथ पॉइंट क्या है? टू फाइनेंस पब्लिक एंटरप्राइज। इसमें क्या है, जैसे कि मान लीजिए कि कोई हॉस्पिटल बनवाना है गवर्नमेंट को, स्कूल बनवाने हैं गवर्नमेंट को, कोई कॉलेजेस बनवाने हैं, तो उसके लिए पैसे तो चाहिए होंगे, तो वहाँ से भी गवर्नमेंट बोरो करके इन चीज़ों को फुलफ़िल कर सकती है। क्योंकि अब हर किसी के पास उतने पैसे नहीं होते हैं ना कि कोई प्राइवेट हॉस्पिटल या प्राइवेट स्कूल्स में जाके उस चीज़ का फ़ायदा उठा सके। तो गवर्नमेंट वो चीज़ें एट अ लो कॉस्ट या एट अ फ्री कॉस्ट भी प्रोवाइड करने की कोशिश करती है, तो वो पब्लिक इंटरप्राइजेज में इन्वेस्ट करने के लिए भी गवर्नमेंट बोरो करती है। ओके, एट्थ पॉइंट है टू मीट इमरजेंसी। अब ये इमरजेंसी कैसी भी हो सकती है, या तो ये इकोनॉमिकल इमरजेंसी हो जाए, या तो कोई वॉर टाइम सिचुएशन हो जाए, या तो कोई हेल्थ हज़ार्ड हो जाए, जैसे कि अभी अभी प्रेजेंट में कोविड के टाइम पे हुआ था। तो अब इस टाइम पे सर्विसेज देने के लिए गवर्नमेंट इन्वेस्ट करेगी ही करेगी, तभी तो लोगों के पास, लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। अब मान लीजिए बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक इमरजेंसी में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन बढ़ गई है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में इकोनॉमी चली गई, जैसे कि नाइनटीन थर्टीज़ में हुआ था, इंडिया में नहीं बाहर कंट्रीज़ में, फॉरेन कंट्रीज़ में हुआ था। तो ऐसे टाइम पे गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है। अगर बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ जाती है तो जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग पैसे ले रहे हैं लोगों से, वहाँ पे चार्ज करती है उन लोगों को, उन लोगों से टैक्सेस वसूल ज़्यादा करती है या फिर सब्सिडीज़ प्रोवाइड कराती है। तो इन सारी चीज़ों में गवर्नमेंट इन्वेस्ट करने के लिए गवर्नमेंट को पैसे चाहिए होते हैं। ओके, नाइन्थ पॉइंट क्या है? ग्रोइंग पब्लिक एक्सपेंडिचर। जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले कि रोड वगैरह बनवाने के लिए, तो अब वो तो हो गया कि वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, बट एक फिक्स एक मोटिव होता है ना कि लोगों को सुविधा चाहिए, जहाँ पे वो लोग रह रहे हैं, जिस शहर में रह रहे हैं, वहाँ पे उन लोगों को सुविधाएं चाहिए। अब सुविधाओं के लिए गवर्नमेंट ही काम करती है ना, चाहे वो रोड हो गई है, चाहे वो पानी सप्लाई का काम हो गया, चाहे कोई और भी चीज़ हो गई, ठीक है। तो उसके लिए पब्लिक या फिर डिफेंस के लिए आपको गन्स वगैरह प्रोवाइड करानी है या फिर किसी भी तरीके के वेपन्स प्रोवाइड कराने हैं, तो उसके लिए भी गवर्नमेंट को ही इन्वेस्ट करना पड़ता है, कोई बाहर का इंसान तो देता नहीं है आके, उसके लिए भी public debt लिया जा सकता है। For developing smooth relations in political field, यानी कि मान लीजिए कि बाहर की कंट्रीज़ को ज़रूरत है, फॉर एग्जांपल अफगानिस्तान को इस टाइम कुछ टाइम पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, तो इंडिया की तरफ से हेल्प भी हुआ था।
अभी पाकिस्तान के थ्रू वो हेल्प हेल्प जाएगी पाकिस्तान के रास्ते से होते हुए, मतलब पाकिस्तान के थ्रू नहीं, इंडिया उधर से हेल्प करेगा अफ़गानिस्तान को। तो उसके लिए अब इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन पे नहीं जाते हैं, हम ये देखते हैं कि पॉलिटिकल रिलेशन मतलब स्मूदन करने के लिए। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आसान लैंग्वेज में समझेंगे तो किसी को ज़रूरत हो गई तो गवर्नमेंट उसकी हेल्प कर रही है, कहीं पे हज़ार्डस सिचुएशन बन गई या फिर कहीं पे इमरजेंसी किसी और कंट्री में आ गई तो गवर्नमेंट वहाँ पे पॉलिटिकल रिलेशंस को अच्छा करने के लिए, स्मूथ करने के लिए कि देखिए आपकी ज़रूरत में हम आपके काम आ रहे हैं, उसके लिए भी public debt ले सकती है। ओके, और लास्ट में आता है मिसलेनियस ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। Bringing stability in economy, reducing unpopularity of taxation, यानी कि बहुत ज़्यादा टैक्स अगर लेने लगते हैं, गवर्नमेंट चार्ज करने लगती है, तो लोग कहते हैं ना कि लोगों को तो पेन होगा ना, क्योंकि टैक्स पे करने में तो पेन होगा, सेक्रीफाइस है वो, एज अ सेक्रीफाइस ही तो है कि लोग अपनी कमाई दे रहे हैं गवर्नमेंट को। तो अनपॉपुलरिटी यानी कि होता है ना कि लोग नहीं चाहते हैं पे करना, बहुत ज़्यादा अब होने लगेगा टैक्स, टैक्स वसूला जाएगा तो लोगों को दिक्कत होगी, लेकिन अब गवर्नमेंट को भी ज़रूरत है ही काम कराने के लिए, तो गवर्नमेंट डेट लेके वो काम को फुलफ़िल कर सकती है। ओके, सो यही सब था। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.